हेलो ट्रेडर्स, आज हमने एनसीसी को ट्रेड किया था एंड एनसीसी के अंदर हमने आज की थी बाइंग। इतना अच्छा मूवमेंट एनसीसी ने दिखाया, बट वो आधा मूवमेंट तो हमने कैच किया था, बट आधा मूवमेंट हम कैच नहीं कर पाए थे। ये तो आवरली टाइम फ्रेम है। यहाँ पर देखिए फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आएंगे, करीब करीब इस जगह पर हमने अपनी एग्जिट कर ली थी। अभी एक शॉर्ट वीडियो बना करके हमने अपलोड किया था, इसमें सब कुछ हमने बताया था, स्टॉप लॉस क्या रहा था और एंट्री क्या रही थी। सो एंट्री की कैंडल हमारी ये वाली थी, ये जो आप पिन बार देख रहे हो, यहाँ पर वॉल्यूम्स के साथ प्राइस ने प्रीवियस रेंज को ब्रेक किया था एंड इस रेंज के ऊपर ब्रेकआउट होने के साथ साथ इस रिट्रेसमेंट पर हमने अपनी एंट्री ली थी एंड स्टॉप लॉस जस्ट इस स्विंग के पास में ला करके रख दिए थे। एंड जो हमारे टारगेट्स थे ये इस वाले पॉइंट पर डेली टाइम फ्रेम के कुछ रेजिस्टेंस थे, यहाँ पर हमने अपने टारगेट्स बुक किए थे। पता नहीं था कि प्राइस इतना ऊपर चला जाएगा, लेकिन इसने करीब करीब यहाँ से 3.20% का मूवमेंट दिखाया। अगर ये भी मूवमेंट हम लोग कैच कर लेते तो करीब तीस बीस हज़ार तक का प्रॉफिट मोटा मोटा मान के चलें कि इतना तक होना चाहिए। <laughs> लेकिन अब कैच अपने हाथ में नहीं है कि स्टॉक कहाँ तक जाएगा। हमारा जहाँ तक टारगेट था, यहाँ पर सिम्टम्स में लग रहे थे कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि हमारी वाली जो इंपॉर्टेंट कैंडल थी ना, प्राइस इसके अंदर के जो स्ट्रक्चर्स फॉर्म कर रहा था, ये सीधे डाउन साइड की तरफ प्राइस आ रहा था। बट यहाँ पर देखिए हैवी वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट आया, प्राइस ने अगेन अपनी रेंज के ऊपर सर्टेनिटी दिखाई एंड सीधे प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। ये मूवमेंट अभी अपने हाथ से निकल चुका है, तो इसके ऊपर बात करना भी सही नहीं है। डेली टाइम फ्रेम लोग देख लेते हैं कि क्या देखते हुए हमने यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो सिंपल वे में देखिए हमें यहाँ पर अपने रेजिस्टेंस पॉइंट मिले थे, ये पूरा जोन, इसको सिंपल अगर आप रीड करोगे तो देखिए प्राइस ने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बनाया था एंड इस रेजिस्टेंस के पास में जब भी प्राइस जा रहा है ये नीचे की साइड में गिर रहा है, फिर ऊपर की दिशा में गया, फिर से प्राइस नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर से नीचे की तरफ गिर गया।
सिंपल वे में आप देख
एंड यहाँ पर देखिए volumes again and again increase हो रहे हैं। आज के लाइव मार्केट में फाइव मिनट की टाइम फ्रेम्स के वॉल्यूम देखोगे तो यहाँ पर भी आपको बहुत अच्छे सिम्टम्स दिखाई पड़ेंगे अप ट्रेंड मार्केट के। सो जस्ट हमने इसी जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए थे एंड टारगेट्स के लिए हमने 22 अगस्त की कैंडल का यूज़ किया था, क्योंकि यही हमारी एक सिग्निफिकेंट कैंडल थी 22 ऑफ अगस्त।
सिंपल वे में।
ये देखिए सिंपली जैसे ही प्राइस हमारा इस वाली कैंडल के पास, हम इस वाली ही कैंडल के ब्रेकआउट की बात कर रहे थे कि जैसे प्राइस ने इस वाले लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक किया, यहाँ पर हमें मिल गया था रेजिस्टेंस पॉइंट, जिस वजह से हम यहाँ से सीधे सीधे बाहर हो गए, क्योंकि एक अच्छा खासा आर आर हमको यहाँ पर मिला था, करीब साढ़े तीन हज़ार क्वान्टिटी के साथ हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, पंद्रह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट लेकर हम यहाँ से बाहर हो गए। सो ओवरऑल ये हमारा आज का तो एनसीसी का ट्रेड था। कल के लिए हम आपको चार स्टॉक देंगे, उन चार के चार स्टॉक्स में जो आपकी व्यू रहेंगे और जो लेवल्स रहेंगे ये सारे हम आपको बताएंगे। एक चीज़ याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, चाहे तो आप Falling Rose देखो, चाहे डिक्रीजिंग रोज देखो, या जितने भी हमने मेथड्स ऑफ मार्किंग आपको बताए हैं, these are only just tools, सिर्फ और सिर्फ ये टूल हैं। इन टूल्स के अलावा ये कुछ भी नहीं है। कहीं पर भी अगर आपने ये फॉर्मेशंस देख ली और आपने ट्रेड मार दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। इन टूल्स का काम होता है आपको चार्ट पर एक सही जगह पर ले जाना। वो फॉर्मेशन आपको जिस भी प्राइस पर लेकर के जाएगी, ये काम आपका होता है चेक करने का कि क्या इसने एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन हमें दिया या नहीं दिया। हो सकता है टेक्निकली या पूरी फॉर्मेशन को सही मार्क करो, बट पॉइंट ऑफ एक्शन वो सही ना हो। कि जैसे यहाँ पर या आप एनसीसी का एग्जांपल ले लीजिए, वो फॉर्मेशन हमें इस जगह पर पहुंचा, पर्टिकुलर कोई भी एक्स वाई जेड फॉर्मेशन आप उसके थ्रू आप लेवल ड्रॉ कर लीजिए। यहाँ पर 156.60 ये अपना एरिया निकल के आया। अब हमने कोई फॉर्मेशन मार्क की, उसका पॉइंट हमारा ये है। और यहाँ पर जो कैंडल्स बन रही हैं वो कुछ इस तरह से रिएक्ट कर रही हैं आपके द्वारा ड्रॉ की गई लाइन के पास में। समझ में आ रहा है ना कि आप चार्ट के ऊपर एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर रहे हो जहाँ से प्राइस बिल्कुल रेजिस्ट हो रहा है इस तरह से, तो ये एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन होगा। वहीं आप देखोगे कि टेक्निकली आपने सही फॉर्मेशन मार्क की, बट प्राइस कुछ इस तरह से मूव दिखा रहा है, ऐसे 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 ऐसे। टेक्निकली आपकी लाइन सही, बट चार्ट आपकी मार्किंग को मान नहीं रहा है और उसके इंडिकेशंस किस तरह के हैं। देखिए प्राइस आपकी लाइन को बिल्कुल बीच से कट होते हुए अप एंड डाउन के मूवमेंट्स दिखा रहा है। सो ये गलत है, टेक्निकली सही हो बट यहाँ पर जो आपने लाइन्स ड्रॉ की हैं ये गलत है। जिसी जगह पर आप एनसीसी को देख लीजिए, एनसीसी के अंदर जो मार्किंग्स हमने की है यहाँ पर प्राइस बिल्कुल रिजेक्ट हो रहा है, इस जगह से रिजेक्ट हो रहा है। ये होता है रेजिस्टेंस और यही होता है एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन जहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। हम क्या चीज़ आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब भी आप ट्रेड्स एग्जीक्यूट करो या फिर लेवल्स ड्रॉ करो और वहाँ पर कोई भी पॉइंट ऑफ एक्शन आप निकालो या जिस भी फॉर्मेशन से पॉइंट ऑफ एक्शन निकालो, तो इसका ये मतलब नहीं कि वहाँ से फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर ही दोगे। फॉर्मेशंस आपको ड्रॉ करनी है, फॉर्मेशंस का काम सिर्फ इतना कि आपको एक सही लेवल निकाल करके वो दे देगा, बट वो फॉर्मेशन सही है या नहीं ये आपको देखना पड़ेगा। एंड इन चारों Stocks के जो लेवल रहेंगे टेलीग्राम ग्रुप में हम पोस्ट कर देंगे, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आपको ये सारे लेवल्स मिल जाएंगे।
आज देखिए सबसे पहले स्टॉक अपने पास है।
कई बार है अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट के अंदर लेवल्स देखिए हमारे मार्क हैं। एंड अडानी में हम लोग कल के दिन याद रखिएगा, कल के सेशन में हम लोग इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे। किस तरह से हो सकता है प्राइस आपका गैप अप दिखा है, प्राइस नीचे की दिशा में आ जाए। सो यहाँ पर जैसे ही आपको एंट्री से कंफर्मेशन मिलेंगे आप ट्रेड कर दोगे। दूसरा एक जो क्राइटेरिया बन सकता है कि प्राइस आपका गैप डाउन दिखा दे एंड जैसे ही यहाँ पर रिट्रेस होने के लिए जाएगा आप यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन लोगे। याद रखना एंट्रीज के कंफर्मेशन लेने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। एक होता है कि प्राइस जैसे ही यहाँ पर आपने शॉर्ट मार दिया तुरंत शॉर्ट नहीं मार देना है, ना ही एक कैंडल ने जस्ट क्लोज किया वहाँ पर आप शॉर्ट मार दो तो वो भी नहीं करना है। प्राइस को सस्टेन होने दो, इस जगह पर सस्टेन होने दो, वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगी, प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करेगा, यहाँ पर प्रॉपर आपको आपके एंट्रीज के कंफर्मेशन देगा तभी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। हो सकता है आपके पास आपका पर्सनल कोई एंट्री का फॉर्मेशन हो जिसको देख करके आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो। सो, कुछ भी हो एक्स वाई जेड कोई भी फॉर्मेशन, इसको जस्ट यूं ही नहीं मार देना है ट्रेड। प्रॉपर यहाँ पर आप देखोगे कि प्राइस आपका सस्टेन कर रहा है और सिर्फ जब ये आपको सेल साइड का सिग्नल देगा तभी आप अडानी पोर्ट के अंदर सेलिंग करोगे, अदरवाइज बाइंग नहीं करनी है। बाइंग मत कीजिएगा, सिर्फ सेलिंग कीजिएगा। बाइंग साइड में अडानी सिर्फ और सिर्फ कल के दिन आपको ट्रैप करेगा। दूसरा स्टॉक अपने पास है बंधन बैंक। बंधन बैंक में ये अपना एरिया है, इसके अंदर हम लोग सिर्फ बाइंग करेंगे कल के सेशन में। यहाँ पर वॉल्यूम्स एंड प्राइस को देखते हुए हमने अपना एक लेवल निकाल दिया, एक ही पॉइंट निकाल दिया। प्राइस जब अप साइड की तरफ के आपके मूवमेंट्स शो करेगा ना तभी आप काम करोगे, अदरवाइज अगर प्राइस हमारे इस लाइन के नीचे जा रहा है तो जाने दो, सेलिंग करी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हम इसके अंदर अपने इस लेवल के ऊपर से बाइंग देखेंगे। एंट्रीज के कंफर्मेशन लीजिए। बंधन बैंक को कल के दिन आप बाइंग के लिए देखोगे, शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी है। थर्ड है बीपीसीएल। बीपीसीएल के अंदर हम लोग कल के दिन सिर्फ बाइंग देखेंगे। प्राइस जैसे ही आपका इस वाले लेवल के पास से बाइंग के कंफर्मेशन देगा आप सिर्फ बाई करोगे, सिर्फ बाई करोगे। हो सकता है प्राइस आपके इन लाइंस को तोड़ करके नीचे की तरफ चला जाए, जा रहा है तो जाने दो, सेल मत करना। जैसे ही इस जगह पर आकर के आपको बाइंग के कंफर्मेशन देगा, अपनी रेंज के अंदर प्राइस जैसे ही वापस से री एंटर करता है आप यहाँ से बाई कर देना।
मॉर्निंग में नौ पैंतालीस तक कम से कम वेट कर लो कि प्राइस थोड़ा सा सस्टेन हो जाए, उसके बाद में कोई काम करना, अचानक से एग्रेसिव एंट्री नहीं ले लेना। फोर्थ स्टॉक है अपना बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस में हम लोग कल के दिन सेलिंग देखेंगे, सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सेलिंग करनी है, बाइंग मत करना। अगर ये स्टॉक अपसाइड की तरफ आपके लेवल्स को ब्रेक करके ऊपर जा रहा है तो चला जाए। हम लोग यहाँ से सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही देखेंगे एंड यहाँ से सिर्फ जब हमें शॉर्ट करने का मौका मिलेगा तो हम शॉर्ट करेंगे, अदरवाइज हम इसको छोड़ देंगे। चार Stocks थी, चार के चार Stocks का आप कल की मार्केट में देखना, इन्हें ऑब्जर्व करना, क्या रिजल्ट रहता है ये कल की वीडियो में हम लोग देखेंगे। So thanks, good bye. Video अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। कई बार ऐसा होता है कि YouTube पर हम इतना एक्टिव नहीं रह पाते हैं तो टेलीग्राम पर सारी चीज़ें हम पोस्ट करते हैं, ट्रेड कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, जो भी है। अब जैसी लेवल ही लेवल हम आपको पोस्ट कर देंगे। हो सकता है कल आपको वीडियोस में भी चांस है कि हम वीडियो पोस्ट ना कर पाएँ, कोशिश तो ये करें कि पूरी तरह से हम पोस्ट करेंगे, और अगर नहीं भी पोस्ट हो पाते हैं तो जो कल के बाद के ट्रेडिंग सेशन के जितने भी Stocks होंगे वो सारे के सारे आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। So thanks and we will meet again.